हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। तो देखिए, आज की वीडियो हमारी बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपसे बात करने वाले कुछ खास और कुछ महत्वपूर्ण। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपसे बात करने वाले हैं कुछ स्पेशल। जी हाँ, आज हम बात करेंगे इस टॉपिक के बारे में जो कि आपने पहले की, सावन में महादेव जो है आपकी कौन सी इच्छा पूरी करेंगे, आखिर क्या होगा, महादेव आपसे प्रसन्न है या आपसे है नाराज़। चलिए आज की वीडियो में जान लेते हैं। वीडियो बहुत ही खास और महत्वपूर्ण है, इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। स्क्रीन पर दो बिल पत्र दिखाई दे रहे होंगे, फर्स्ट में पांच पत्ती है, सेकंड में तीन, एक चूज़ कर लें। पहला नंबर जिन्होंने भी चूज़ करा है उनके लिए हम बात कर लेते हैं। जिन्होंने भी पहले नंबर का बिल पत्र चूज़ करा है उनके लिए हम बात कर लेते हैं कि आखिर महादेव आपसे नाराज़ है या प्रसन्न। चलिए देख लेते हैं क्या कहना चाहते हैं ईश्वर आपके लिए, Tarotcard क्या कह रहे हैं और क्या होने वाला है आने वाले समय में। तो पहले नंबर का बिलपत्र जिन्होंने भी चूज़ करा है उनके लिए देख लेते हैं कि आने वाला समय आपके लिए क्या कुछ लेकर के आया। तो बहुत ध्यान से वीडियो को सुनिएगा और समझिएगा भी, वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण स्पेशल है। देखिए, सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि महादेव जी आपसे नाराज़ है और आखिर कौन सी गलती आप कर, कर रहे हैं। तय किए गए लक्ष्य की वजह से दिक्कतों का सामना आप ठीक से कर पाएंगे। आपको नेतृत्व करने का मौका मिलेगा, जिससे लोगों को करीब से जानना और उनके साथ भावनात्मक रूप से जुड़े रहना आपके लिए संभव होगा। करियर से संबंधित अगर चिंता हो रही है तो किसी अनुभवी व्यक्ति से बात करें। दूसरों से मिल रही प्रेरणा की वजह से बड़े काम की जिम्मेदारी आप ठीक से निभाएंगे। अपने अनुभव के कारण दूसरों को मार्गदर्शन देना संभव होगा। दूसरों की समस्या दूर करने के लिए सोच समझ कर काम करें, वरना आगे चलकर आपकी तकलीफ बढ़ सकती है। लोगों की मदद करते समय अपनी मर्यादा का भी आप ध्यान रखें और आलोचनाओं की वजह से तकलीफ होगी ये समझें। आपकी दुविधाएं बढ़ रही हैं, सही बातें समझने के बाद भी नेगेटिविटी हावी रह सकती हैं। आप पॉजिटिव रहेंगे तो बेटर रहेगा पहले से। जिस व्यक्ति की वजह से परेशानियां दूर हो सकती हैं उस व्यक्ति के साथ रिश्ता सुधारने पर आप ध्यान दें। जीवन में हमेशा आगे बढ़ने पर आपको फोकस करना होगा, पॉजिटिव रहना होगा, नेगेटिविटी आपके ऊपर हावी ना हो, सही बातें समझें। आलोचनाओं की वजह से तकलीफ होगी, इस बात का ध्यान रखें। जिस व्यक्ति की वजह से आप परेशान हो रहे हैं उस व्यक्ति के साथ रिश्ता सुधारने पर ध्यान दें। आपको निकट भविष्य में अपेक्षा से अधिक बेहतर लाभ मिलने वाले हैं और करियर में कड़ी मेहनत अगर आपने करी तो पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा। बहुत अच्छा और रिस्पॉन्स आपको लाइफ में मिलने वाला है। लक्ष्य स्पष्ट होने से हौसला बढ़ा रहेगा और परिवार के लोगों की बातों को समझते हुए आप अपने निर्णय को अमल में लाने की कोशिश करेंगे। किसी की भावनाओं को ठेस ना पहुंचे, इस बात की सावधानी रखें। आपसे जुड़े लोगों की वजह से प्रसन्नता आपको मिलेगी। नई शुरुआत को गंभीरता से लें। अपने आलस और गैर जिम्मेदार स्वभाव की वजह से आपको नुकसान हो सकता है। आपको दोबारा कोई मौका भी मिल सकता है। इस बार आपकी ओर से कोई गलती ना हो, इस बात का ध्यान रखें। करियर में नई शुरुआत करने के लिए आपको प्रयत्न करने होंगे। अन्य लोगों से मदद की अपेक्षा बिल्कुल भी ना रखें। पुरानी बातों से निकलकर नई बातों पर ध्यान दें। जो सकारात्मक कर्म थे उनका फल आपको प्राप्त होगा। गलतियों की वजह से दिक्कतें हो सकती हैं। अचानक से कोई बड़ा काम पूरा होगा। करियर में आप बदलाव करना चाहते हैं तो नए अवसर आपके लिए आर्थिक लाभ देंगे, इस बात का भी ध्यान रखें। और जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन भी होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। देखिए, समय बहुत कीमती है। फ़िलहाल जो समय मिला है भोले बाबा को मनाने के लिए, भोले बाबा की भक्ति करने के लिए आपको समय मिला है। रोज़ एक लोटा जल चिला चढ़ाएं, रोज़ एक बिलपत्ती चढ़ाएं। इससे आपके जीवन में आप सोच भी नहीं सकते इस तरह का बदलाव आपको महसूस होगा। लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आएंगे, जीवन में बहुत सारे बदलाव आएंगे, कुछ पॉजिटिव आएंगे, कुछ नेगेटिव आएंगे, तो काफ़ी कुछ चेंजेस आएंगे। उन चेंजेस को आपको एक्सेप्ट भी करना होगा और काफ़ी कुछ बदलाव आपको अपने जीवन में करना होगा। तो बिल्कुल टेंशन ना लें, रिलैक्स रहें, हमेशा आगे बढ़ने पर आप फोकस करें। जितना आप जीवन में आगे बढ़ने पर फोकस करेंगे उतना ज़्यादा आपको आपकी लाइफ में चेंजेस होता हुआ नज़र आएगा। और इतना ध्यान रखिए कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, जो होगा अच्छे के लिए होगा, ठीक है। कभी कोई टेंशन ना हो, कभी कोई प्रॉब्लम ना हो, इस बात का भी आप ध्यान रखें। हमेशा जीवन में आगे बढ़ने पर फोकस करें, लाइफ में आगे बढ़ने पर फोकस करें और पूरी तरह से हम सब आपके साथ हैं, ईश्वर आपके साथ है, तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप कोई भी निर्णय लें, एक बार दिल से पूछें, एक बार मंदिर ज़रूर जाएं। कोई भी निर्णय लेने से पहले हो सकता है कि आपका मन आपको भटका रहा हो, लेकिन मंदिर पर जाना आपके मन को नियंत्रित करके आपको सही दिशा की ओर अग्रसर करेगा। तो प्लीज़ अगर अपनी लाइफ का कोई भी महत्वपूर्ण डिसीजन आप लेने वाले हैं, जीवन का कुछ भी आप डिसीजन लेने वाले हैं, तो एक बार मंदिर जा कर के सोच समझ करके फिर निर्णय को ले। इससे आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव भी आपको महसूस होगा और काफ़ी कुछ चेंजेस आप खुद ब खुद अपनी लाइफ में देखेंगे। तो बिल्कुल रिलैक्स रहें, टेंशन फ्री रहें, ज़्यादा लोड ना लें। चलिए सेकंड नंबर की बात कर लेते हैं। जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है आपके लिए देख लेते हैं आपकी ज़िंदगी में क्या कुछ खास होने वाला है, क्या कुछ कह रही है आपकी किस्मत, आखिर क्या लिखा है आपके भाग्य में। तो देखिए, सबसे पहले सेकंड नंबर जिन्होंने भी चूज़ करा है देख लेते हैं कि सावन में महादेव आपकी कौन सी इच्छा पूरी करने वाले हैं।
आखिर क्या होने वाला है। तो काम से जुड़ी गलतियाँ होने के बाद भी उन्हें नज़रअंदाज करने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें। इस बात का अवलोकन करने की आपको ज़रूरत है कि कोई गलतियाँ अगर आपसे हो रही है तो उन्हें आपको समझना होगा। तो जीवन में काफ़ी कुछ चेंजेस आने वाले हैं। सेकंड नंबर जिन्होंने भी चुना है, महादेव की पूरी कृपा है। महादेव को प्रसन्न करने के लिए भी आप जो भी प्रयास करना चाहते हैं आप ज़रूर करें। हमेशा आगे बढ़े और कंसंट्रेशन अपने ऊपर बनाए रखें, हमेशा रिलैक्स रहें। लाइफ में हमेशा ये सोच करके चले कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, जो होगा अच्छे के लिए होगा। कृपा ईश्वर की आपके ऊपर बनी हुई है तो आपको बहुत ज़्यादा लोड लेने की या घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, आप रिलैक्स रहें, टेंशन फ्री रहें, हमेशा आगे बढ़ते रहें जीवन में। एक बात और ध्यान रखें, देखिए व्यक्तिगत जीवन में सुधार करने की ज़रूरत है। किसी व्यक्ति के विश्वास को बिल्कुल भी ना तोड़ें। सकारात्मकता की वजह से अधिक मेहनत आप करेंगे, फ़ायदा मिलेगा। व्यक्तिगत जीवन में आ रहे बदलाव की वजह से पारिवारिक जीवन में भी पॉजिटिविटी आएगी। परिवार की बड़ी समस्या दूर करने के लिए आपका योगदान रहेगा। परिवार के कुछ लोग आपके खिलाफ हो सकते हैं, लेकिन इस बात की चिंता ना करते हुए आप सही काम पर ध्यान देते रहें। समय पूरी तरह से आपके पक्ष में होता हुआ दिखाई दे रहा है। व्यापारियों को बड़ा ऑर्डर मिलने वाला है। आपको मिले अवसर की वजह से काम के लिए गंभीरता बढ़ेगी। अपनी ज़िम्मेदारी ठीक से निभाने की वजह से लोगों का आप पर विश्वास बढ़ेगा। आप जीवन की अन्य बातों से अधिक काम को स्थिर करने पर ध्यान देंगे। कुछ लोगों के साथ रिश्ते टूट सकते हैं, लेकिन ये जीवन की नई शुरुआत भी है। पैसों से संबंधित समस्याएँ दूर करने के लिए मित्रों से मदद मिलेगी। बदले में आपको उनकी मदद भी करनी पड़ेगी। इस बात पर भी आप तुरंत विचार करें। फिलहाल आपको जो भी मिल रहा है उसमें खुश रहें। जीवन में बड़ा बदलाव करने की अगर आप कोशिश कर रहे हैं तो थोड़ा संयम रखें। बदलाव भी होगा, सब कुछ होगा, आपको टेंशन फ्री रहना होगा, ज़्यादा लोड नहीं लेना होगा, घबराना नहीं होगा। सब कुछ पहले से काफ़ी बेटर होता हुआ दिखाई देगा। जीवन में हमेशा आप आगे बढ़ते हुए दिखाई देंगे। टेंशन फ्री रहें, रिलैक्स रहे, किस्मत पर छोड़ दे, जो होगा अच्छे के लिए होगा, जो हो रहा है अच्छा ही हो रहा है और ईश्वर हमेशा आपका साथ देंगे। ईश्वर की कृपा है आपके ऊपर, तो आपको ज़्यादा लोड लेने की या घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। टेंशन फ्री रहें, ठीक है। हमेशा ईश्वर का साथ आपको मिलने वाला है। ईश्वर के साथ के लिए आपको कोशिशें बस करनी होगी, प्रयास करते रहना होगा, हमेशा जीवन में आगे बढ़ते रहना होगा, ठीक है। देखिए ईश्वर की कृपा पाने के लिए आप इतना ध्यान रखें कि जो होगा अच्छे के लिए ही होगा, ठीक है। और जो ईश्वर करवा रहे हैं वो सब सही होगा। पॉजिटिव रहें, नेगेटिविटी को अपने ऊपर बिल्कुल भी हावी ना होने दें। ईश्वर की रोज़ भक्ति करें, रोज़ आराधना करें और हमेशा ईश्वर का ध्यान अपनी तरफ पार करने के लिए आपको ईमानदारी के साथ कार्य करना होगा। छल कपट पे बिल्कुल भी ध्यान ना दें, ईमानदार रहें, ईमानदारी से कार्य करें और जीवन में हमेशा आगे बढ़ने पर फोकस करें। जिस तरह से लाइफ में आपको बदलाव महसूस होगा आप सोच भी नहीं सकते, ठीक है। बदलाव चाहते हैं तो बदलाव सोच में लाएंगे, उसके बाद ही बदलाव आपको महसूस होगा। बाकी समय आपके पक्ष में है, टेंशन फ्री रहें, रिलैक्स रहें, हमेशा लाइफ में पॉजिटिव रहें। पॉजिटिविटी बहुत ज़रूरी है। जब तक आप पॉजिटिविटी नहीं देखेंगे जब तक जीवन में कुछ भी चेंजेस नहीं आ सकते। रिलैक्स रहें, सब कुछ अच्छा होगा, पहले से काफ़ी बेटर होगा और काफ़ी अच्छा समय आपके जीवन में अब शुरू हो चुका है। तो आपको टेंशन नहीं लेना, आपको लोड बिल्कुल भी नहीं लेना है। रिलैक्स रहना है, रिलैक्स रह करके ईश्वर की आराधना करनी है, है ना, पूजा पाठ करनी है। समय आपके पक्ष में है तो हमें क्या सोचना क्या डरना। तो वीडियो आपको कैसी लगी, पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।